नवस्कार दोस्तों अगर आप पहली बार बक्री पालन कर रहे हो और उसको बक्री वगरा चारा वगरा खिलाने के लिए फीडिंग के लिए अगर कुछ बनाते हो तो जो किस टाइप बनाए तो जैसे कि आपको बता दू कि एक इसे दिवाल बनाना पड़ेगी जिसका ना इस इसको अपन डेड़ फीड जमीन से दिवाल बना सकते हैं तो डेड़ फीड का बनाएंगे उसके बाद छे छे इंचे पर आप पाइप रख सकते हो जिसे ये छे इंचे का पाइप जिसे रहेगा तो उससे क्या होगा कि बक्री वगरा जिसे यहां से मुँँ अगरा डाल के मुआ हैं तो इसमें उसके इसमें log drive अब उरते हैं तो इस टाइप का बना सकते हो उसके बाद 6 चया एक फीड पे एक पाइप रखें जिससे क्या यह जमीन से यहां से जमीन से उसके अंदर नहीं कुद है जिससे क्या इसके कुदने से क्या होता है कि वो उसमें पैसा वगरा बातनों वगरा कर देते हैं जिससे चारा वगरा खराब कर देते हैं तो वो नहीं खाते उसके बाद तो आप अगर ऐसा बनाना चाहते हो तो यह सिंपल है कि आप 10-10 फीट पे दो पाइप लगा सकते हो जिसे कि यह 10-10 फीट पे दो पाइप लगे हुए हैं और वह 6-6 इंच के के दोनों के बीच दिवाल से यहां तक की दूरी 6 इंच तक के रहती है तो इससे वह आसानी से खाना खा सके यह कुछ भी 14 ऋगर चंश सकते है तो इस टाइप का बना सकते हो तो इससे बहुत अच्छा रहता दाना घरना आप आसानी इसमें आल सकते हो तो बच जो भी जब भी उसको खाना रहता बकरा को तो खा सकता है तो ये वीडियो में यही बताना चाहता हूँ कि अगर फिडिंग का बनाना चाहते हो तो इस टाइब का आप बना सकते हो धन्यवाद